हम तो डूबेंगे सनम पर तुमको ले डूबेंगे, ऐसी कहावत साथियों अफवाह फैल रही है आजकल मेरे दोस्तों। लेकिन वो लोग ये भूल गए हैं कि जाको राखे साइयां मार सके ना कोई। दोस्तों, फेल होने वालों की संख्या भले ही बहुत तादाद में हो, लेकिन जो पास हुए हैं उन्होंने मेहनत की है और मेहनत कभी खराब नहीं जाती साथियों। एक बात ध्यान रखना दोस्तों कि जो लोग इस एग्जाम में कहीं ना कहीं से रह गए हैं उनका ये मोटिव बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि जो लोग इसमें पास हैं उसके लिए री एग्जाम हो जाए या पेपर कैंसिल हो जाए या भर्ती कैंसिल हो जाए। ना, ऐसी भर्तियां बार बार नहीं आती साथियों। जिनके करियर दाव पर लगे हुए हैं, जिनके माता पिता की उम्मीद दाव पर लगी हुई है, उनको आगे जाने दो। एक चीज़ और बता देता हूं, ये बहुत बड़ी अफवाह फैल रही है कि क्या भर्ती कैंसिल हो जाएगी, क्या री एग्जाम होगा। साथियों, दो से तीन दिन पहले एक नोटिस आया है, वो भी यूपीपीआरबी की तरफ से। ऐसा कभी जीवन में पॉसिबल नहीं होता कि दो दिन पहले भर्ती बोर्ड बताए कि प्रक्रिया आगे बढ़ रही है और अचानक से निर्णय आ जाए कि भर्ती कैंसिल। अब मैं आपको 99% श्योर नहीं करूंगा साथियों, मैं आपको एक चीज़ बता देता हूं, ध्यान से सुनो आप। मैं आपको 99% श्योर नहीं करूंगा, मैं आपको 100% श्योर कर देता हूं और कह देता हूं कि भर्ती कैंसिल नहीं होगी, आपकी भर्ती होगी। बात समझ में आ गई साथियों? दूसरी चीज आपको ये कह देना चाहता हूं कि उस दिन भी मैंने समझाया था, किसी के उस पर ध्यान नहीं, सॉरी जरा से डिस्टर्बेंस के लिए। साथियों, एक चीज को आपको ध्यान में रखना है कि मैंने उस दिन भी समझाया था कि बहुत ज़्यादा आपको हर जगह वीडियो नहीं देखने। बहुत से लोग हैं जो ये काम कर रहे हैं साथियों, किसी को क्रिटिसाइज़ नहीं करूंगा, लेकिन हाँ आपको समझा सकता हूं कि बहुत ज़्यादा इन चीज़ों पर ध्यान मत दें, अपनी पढ़ाई और रेस जारी रखें। दोस्तों, आपकी भर्ती होगी, ठीक है। अपने माँ बाप के लिए मेहनत करो यार, अपने लिए तो मेहनत तुमने कर ली, एग्जाम दे दिया, अब आगे के एग्जाम के लिए अपने माँ बाप के लिए मेहनत करो। अगर आपके सौ एक सौ दो नंबर के इर्द गिर्द हैं मेल, रेस करते रहना, आपके स्टार लग सकते हैं साथियों। नॉर्मलाइजेशन अभी बाकी है। गर्ल्स 90 के आसपास हैं, रेस करते रहना। थैंक यू वेरी मच, अपना ख्याल रखो साथियों, इन अफवाहों में मत जाओ, भर्ती बिल्कुल कैंसिल नहीं होगी, आपकी भर्ती पूरी होगी। Thank you, thanks lot, God bless you.